भारत आज न्यू इंडिया के सपने को पूरा करने के लिए दिन रात एक कर रहा है और इसमें सबसे खास बात है कि हम किसी दूसरे से नहीं बल्कि खुद अपने आप से मुकाबला कर रहे हैं साथियों आज भारत पहले के मुकाबले और तेज गती से आगे बढ़ना चाहता है आज भारत कुछ लोगों की इस सोच को चैलेंज कर रहा है जिनकी सोच है कुछ बदली नहीं सकता है बीते पांच सालों में एक सो तीस करोड भारतियों ने मिलकर हर खेत्र में ऐसे नतीजे हासिल किये है जिनकी पहले कोई कलपना भी नहीं कर सकता था धी अविए अविए अइमिंग हाई एचिविंग हायर भाई और भाई और भेहनों साथ दसकों में देश का रूरल सेनिटेशन थर्टी एट परसंड पहुचा था। पांच साल में हमने ग्यारा करोड यानी 110 मिलियन से ज्यादा सौचाले बढवाए। आज रूरल सेनिटेशन 99 पर सेंट पर है। देश में कुकिंग गैस कनेक्शन भी पहले 55 प्रतिक्षत के करीब था। पांच साल के भीतर भीतर हमने इसे 95 परसंट पहुचा दिया। सिर्फ पांच साल में हमने 15 करोड यानी 150 मिलियन से ज्यादा लेगों को गैस कनेक्शन से जोड़ा है। भारत में रूरल रोड कनेक्टिमिटी यह भी पहले सिरफ 55 परसंट थी। पांच साल में हम इसे 97 परसंट तक ले गए। सिर्फ पांच साल में हमने देश के ग्रामिण इलाकों में दो लाग किलोमिटर यानी 200,000 किलोमिटर से ज्यादा सडकों का निर्मान किया। भारत में 50 परसंट से भी कम लोगों के बैंक अकाउंट थे। आज पांच साल में लगबाद 100 परसंट परिवार बैंकिंग व्यवस्ता से जुड़ चुके हैं। पांच साल में हमने 37 करोड यानी 370 मिलियन से ज्यादा लोगों के नए बैंक अकाउंट खुलवाए हैं। साथियों आज जब लोगों की बेसिक नेसेसिटीज की चिंता कम हो रही हैं। तो वो बड़े सपने देख पा रहे हैं। उन्हें अच्चिव करने के लिए सारी एनरजी उस दिशा में लगा रहे हैं। साथियों हमारे लिए जितना इज ओफ दुइंग बिजनेस का महत्व हैं। उतना ही इज ओफ लिविंग का भी। और उसका रास्ता है एंपावर्मेंट। जब देश का सामान्य मानवी एंपावर होगा। तो देश का सोच्यल और एकॉनमिक डवलप्मेंट बहुत तेज गती से आगे बढ़ेगा। मैं आपको आज एक उदाहर्म देता हूँ। साथियों आज कल कहा जाता है डेटा इस दे न्यू ओइल। आप हुस्टन के लोग ओइल की जब बात आती है तो इसका मतलब भली भाती जानते हैं। मैं इसमें ये भी जोड़ूंगा कि डेटा इस दे न्यू गोर्ड इंड़स्टी फर फोर पॉइंट जीरो का तो सारा फोकस ही डेटा पर है। अगर पूरी दुनिया में जड़ा गोर से सुनिये अगर पूरी दुनिया में सबसे कम कीमत पर डेटा कहीं उपलब्त है तो वो दोईश हैं भारत। आज भारत में वन जी बी डेटा की कीमत है सिरफ 25 टू 30 सेंट के आसपास यानि एक डॉलर का भी चौथाई हिस्सा और मैं ये भी बताना चाहूंगा कि एक जी बी डेटा की वर्ल एवरेज की कीमत इससे 25 से 30 गुना जादा है ये सस्ता डेटा भारत में डीजिटल इंडिया की एक नई पहचान बन रहा है सस्ते डेटा ने भारत में गवर्णेंस को रीडिफाइन भी किया है आज भारत में सेंट्रल गवर्णेंट और स्टेट गवर्णेंट की करीब-करीब 10 थाउजन सर्विसीज ऑनलाइन उपलब्द है साथियों एक समय था जब पास्पोर्ट बनने में 2 से 3 महने लगते थे अब एक हफ़ते से भी कम समय में पास्पोर्ट घर आ जाता है पहले वीजा को लेकर किस तरह की दिक्कत थी ये शायद आप ज़्यादा जानते हैं आज यूएस बारत के इवीजा फैसिलिटी के सबसे बड़े वीजर्स में से एक है साथियों एक समय था जब नई कमपनी के रेजिस्ट्रेशन में दो-दो-तीन-तीन हफ्ते लग जाते थे अब 24 गंटे में नई कमपनी रेजिस्ट्र हो जाती है एक समय था जब टैक्स रिटन भरना बहुत बड़ा सिर्दर्द होता था टैक्स रीफन आने में महिनों लग जाते थे अब जो बड़लाव आया है वो सुनेंगे तो आप चौंग जाएंगे इस बार 31 अगस को एक दिन में मैं सिरफ एक दिन की बात कर रहा हूँ एक दिन में करीब पचास लाख याने फाइव मिलियन लोगों ने अपना इंकम टैक्स रिटन ओनलाइन भरा है यानी सिर्फ एक दिन में ही पचास लाख रिटन यानी हूस्टन की कूल पॉपुलेशन के भी डबल से ज़ादा और दूसरी सबसे बड़ी बात जो टैक्स रिफन महिनों में आता था वो अब हपते दस दिन में सीधे बैंक में ट्रांसपर हो जाता है भाई और भेनों तेज विकास का प्रयास कर रहे किसी भी देश में अपने नागरीकों के लिए वेलफेर स्कीम्स आवशक होती है जरुरत बन नागरीकों के लिए वेलफेर स्कीम्स चलाने के साथ साथ नए भारत के निर्माण के लिए कुछ चीजों का फैरवेल भी दिया जा रहा है हमने जितना महत्व वेलफेर को दिया है उतना ही फैरवेल को भी दे रहे हैं इस दो अक्तूबर को जब देश महत्मा गांधी की एक सो पचासवी जन्वे जन्ति बनाएगा तो भारत ओपन डेफिकेशन को फैरवेल दे देगा भारत बीते पांच सालों में पंदरा सो से जादा बहुत पुराने कानूनों को भी फैरवेल दे चुका है बारत में दरजनों टेक्स का जो जाल था वो भी बिजनेश फ्रेंडली माहोल बनाने में रुकावड खड़ी करता था हमारी सरकार ने टेक्स के इस जाल को फैरवेल दे दिया और जी एस टी लागू किया बर्चो बाद देश में वन नेशन वन टेक्स का सपना हमने साकार कर दिखाया है साथियों हम करप्शन को भी चैलेंग कर रहे हैं उसे हर स्तर पर फैरवेल देने के लिए एक के बाद एक कदम उठा रहे हैं बीते दो-तीन साल में बारत ने साड़े तीन लाख यानी 350,000 से जादा संदिक्ट कंपनियों को भी फैरवेल दे दिया है हमने 8 करोड यहने 80 मिलियन से जादा ऐसे फैरवेल दे दिया है जो सिरफ कांगजों पर थे और सरकारी सिवाओं का फाइदा उठा रहे थे और साथियों आप कल्पना कर सकते हैं इन फरजी नामों को हटा कर कितने रुपिये गलत हादों में जाने से बचाए गए है करीब करीब डेड़ लाख करोड रुपिये यानी तकरीबन 20 बिलियन युएस डॉलर्स एक देश में हम देश में एक टास्परंट एको सिस्टिम बना रहे हैं ताकि विकास का अगाप हर भारतिय तक पहुँचे और भाईयों बहनों एक भी भारतिय विकास से दूर रहें ये भी भारत को मंजूर नहीं है देश के सामने सत्तर साल से एक और बड़ा चलेंग था जिसे कुछ दिन पहले भारत ने फैरवेल दे दिया है आप समद्गे ये विशा है आर्टिकल 370 का आर्टिकल 370 ने आर्टिकल 370 ने जम्मु कश्मीर और रदा के लोगों को विकास से और समान अधिकार्यों से वंचित रखाता इस थीती का लब आतंकवाद और अलगावाद बढ़ाने वाली ताकते उठा रही थी अब भारत के समिधान ने जो अधिकार बाकी भारतियों को दिये हैं वही अधिकार जम्मु कश्मीर और रदा के लोगों को भी मिल गए हैं वहां की महलाओं बच्चों दलीतों के साथ हो रहा बेजबाओं खत्म हो गया है साथियों हमारी पार्लामेंट के अपर हाउस लोवर हाउस दोनों में गंटों तक इस पर चर्चा हुई जिसका देश और दुनिया में लायू टलिकास हुआ बारत में हमारी पार्टी के पास अपर हाउस याने राजसभा में बहुमत नहीं है बावजुद इसके हमारी पार्लामेंट के अपर हाउस और लोवर हाउस दोनों ने इससे जुड़े फैसलों को दो तिहाई बहुमत से पास किया है मैं आप सबसे हाग रह करता हूँ हिंदुस्तान के सबी सांसदों के लिए स्टैंडिंग ओवेशन हो जाए हाँ बहुत बहुत जन्यवाद आपका बारत अपने यहाँ जो कर रहा है उससे कुछ ऐसे लोगों को भी दिक्कत हो रही है जिन से खूद अपना देश समल नहीं रहा है इन लोगों ने बारत के प्रती नफरत को ही अपनी राजनीती का केंद्र बना दिया है यह वो लोग है जो अशान्ती चाहते है आतं के समर तक है आतं को पालते पोस्ते हैं उनकी पहचान सिरफ आप नहीं पूरी दुनिया अच्छी तरह जानती है अमेरिका में नाइन इलेवन हो या मुंबई में ट्वैंटी सिक्स इलेवन हो उसके साजिस करतां कहां पाए जाते हैं साथियों अब समय आ गया है कि आतंगबाद के खिलाब और आतंगबाद को बड़ावाद देने वालों के खिलाब मिरनायक लड़ाई लड़ी जाए मैं यहाँ पर जोर दे कर कहना चाहूंगा कि इस लड़ाई में प्रेसिडेंट ट्रामप पूरी मजबूती के साथ आतंगबाद के खिलाब खड़े हुए हैं एक बार आतंगबाद के खिलाब लड़ाई का रास्टपती ट्रामप का जो मनोबल है हम सम मिल करके उनको दे स्टैंडिंग और संदेंगे छेली ट्रामप के अीजस के खिलुbangर तामप सम्माप के खिलू का जाल है तंक यो थ्टटъ